नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। कल से सितंबर के महीने की शुरुआत हो रही है, तो आज हम आपको चाल चक्र में बताएंगे कि सितंबर का महीना अलग-अलग राशि के लोगों के लिए कैसा जाने वाला है। सितंबर के महीने में ग्रहों की चाल कैसी रहने वाली है, ग्रहों की स्थितियों की संभावना क्या बनने वाली है और सितंबर के महीने की खास बातें ज्योतिष के नजरिए से क्या हैं। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि सितंबर के महीने में किस्मत का कैसा हाल रहने वाला है। आपको बताएंगे कि सितंबर में ग्रहों की स्थिति क्या है, कौन सी खास बातें होने वाली हैं और सितंबर के महीने में देश दुनिया का हाल क्या है, अलग-अलग राशियों का हाल क्या है, इसको जानने की और समझने की कोशिश आज के अपने कार्यक्रम में करेंगे। तो बात करेंगे सितंबर के महीने की और ज्योतिष के नजरिए से इसको जानने की और समझने की चेष्टा करेंगे, प्रयास करेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि सितंबर के महीने में ग्रहों की स्थिति कैसी रहने वाली है। जो अलग-अलग ग्रह हैं, नवग्रह हैं, उनकी सितंबर में कुल मिला के स्थिति कैसी रहेगी। देखिए, सितंबर महीने की जो शुरुआत है ये वृषभ लग्न में हो रही है। यानी 1 सितंबर को अगर हम देखें, रात के लगभग 12 बजे से सितंबर की शुरुआत होगी और वो वृषभ लग्न में हो रही है। इस दिन चंद्रमा मकर राशि में विद्यमान है, यानी मकर राशि और वृष लग्न में पृथ्वी तत्व के दोनों मामलों में यह संभावना बन रही है कि इस महीने की शुरुआत होगी। चंद्रमा शनि एक साथ होंगे पहले ही दिन, शुक्र और राहु भी एक साथ होंगे पहले ही दिन। चंद्र शनि और शुक्र राहु की नकारात्मक युति इस महीने की शुरुआत में दिखाई दे रही है। सूर्य बुध भी महीने की शुरुआत में साथ में बने हुए हैं। तो कुल मिला के जो महीने की शुरुआत हो रही है वो थोड़ी निगेटिव है। अकेला बृहस्पति इसको ठीक नहीं कर सकता या अकेला सूर्य इसको ठीक नहीं कर सकता। जो शनि का मामला है और जो राहु का मामला है वो इस महीने की शुरुआत में बहुत अच्छा नहीं है, इसलिए महीना थोड़ा सेंसिटिव दिखाई दे रहा है, महीना थोड़ा संवेदनशील है, सेंसिटिव है भाई। इस महीने में कुछ ग्रहों में बड़े परिवर्तन भी होने वाले हैं।
इस महीने में राहु और केतु का महत्वपूर्ण परिवर्तन होने वाला है। 23 सितंबर को राहु और केतु अपनी राशि बदल लेंगे और बृहस्पति का भी परिवर्तन होगा। बृहस्पति इस महीने में मार्गी हो जाएंगे। अभी तक बृहस्पति वक्री चल रहे हैं, लेकिन इस महीने में बृहस्पति भी मार्गी हो जाएंगे। तो इस महीने में एक तो ग्रहों की जो पोजीशनिंग है वो शुरुआत में बहुत अच्छी नहीं दिख रही है, और साथ में दो बड़े परिवर्तन, एक राहु केतु का परिवर्तन और एक बृहस्पति का परिवर्तन इस महीने में दिख रहा है। ये तो ग्रहों की स्थिति हो गई। अब इन ग्रहों की स्थिति का, यानी सितंबर के महीने का देश दुनिया पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, देश दुनिया पर इन ग्रहों का क्या असर पड़ेगा, सितंबर का जो महीना है वो देश दुनिया के लिए कैसा रहने वाला है। देखिए, राजनैतिक और सामाजिक रूप से इस महीने की स्थितियां अच्छी नहीं हैं। जब चंद्र शनि के साथ महीने की शुरुआत हो रही है तो आप समझिए कि इस महीने तनाव बहुत होगा। एक आम आदमी का टेंशन इस महीने में बढ़ेगा। राजनैतिक और सामाजिक रूप से स्थितियां बिल्कुल अच्छी नहीं हैं। इस माह के आरंभ में पहले पंद्रह दिनों में, यानी एक से लेके पंद्रह सोलह सितंबर तक का जो समय है, इसमें वाहन दुर्घटना की संभावनाएं बढ़ेंगी। यानी इस महीने वाहन चलाने में हम सबको सावधानी रखनी है और आप ज्यादातर खबरें सुनेंगे या पढ़ेंगे कि बहुत सारी वाहन की दुर्घटनाएं इस महीने में होंगी। देश में दंगे, हिंसा और राजनीतिक उठापटक भी होगी। कम्युनल चीजें थोड़ी बढ़ेंगी और दंगे भड़क सकते हैं। देश के कुछ इलाकों में हिंसा हो सकती है और राजनीतिक उठापटक भी दिख सकती है और ये स्थितियां इस महीने के अंत में ज्यादा मजबूती से दिखाई दे रही हैं। इस महीने में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति का, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति का निधन हो सकता है। राजनीति से या फिल्म से जुड़े हुए किसी ऐसे व्यक्ति का निधन हो सकता है जिसकी बड़ी पब्लिक पॉपुलैरिटी हो, जिसके ऊपर जनता का बड़ा भरोसा हो, किसी ऐसे व्यक्ति का निधन इस महीने में हो सकता है। न्यायालय की तरफ से कोई महत्वपूर्ण फैसला इस महीने में आ सकता है, क्योंकि चंद्रमा शनि महीने की शुरुआत में ही साथ में है, तो शनि न्यायाधिपति है और चंद्रमा जनता का रिप्रेजेंटेटिव है। ऐसी दशा में जनता के बीच में न्यायालय का कोई बड़ा फैसला इस महीने में आता हुआ दिख रहा है।
पड़ोसी देशों के साथ भी इस महीने में शांति नहीं रहेगी। पड़ोसी देशों के साथ छिटपुट युद्ध जैसी संभावना बनती है, अटैक हो सकता है, हमला हो सकता है, थोड़ी बहुत झड़प की और मजबूत झड़प की खबरें इस महीने में आ सकती हैं, उसके लिए तैयार रहना चाहिए। और इस महीने में आर्थिक चीजों के लिए, पैसे रुपए के लिए और सिक्योरिटी के लिए सरकार नए कानून बना सकती है। इस महीने आर्थिक और सुरक्षा के लिए नए कानून बन सकते हैं, इसकी संभावना भी इस महीने में दिख रही है।